अगनी, चंद्रमा, सूर्य, कबूतर, अजगर, समुद्र, पतंगा, भौरा, हाती, शहर निकालने वाला, हिरन, मचली, पिंगला वैश्या, कुकरपक्षी, बालक, कुवारी कन्या, बान बनाने वाला, सर्प, मकडी, और भ्रंगी कीट, इन चौबीस से सीखने की चर्चा है, ये निचोड निचोड की चर्चा है, ये हम साथ दिन कथा सुने हैं ये उसकी चर्चा है, तो प्रत्वी से क्या सीखना है, प्रत्वी से सीखना है शेहन शीलता, छमा शीलता, हम जो भी कर रहे हैं, प्रत्वी के उपर ही कर रहे हैं, हर चीज प्रत्वी के उपर ही हो रहा है, भूमी का ही दोहन हो रहा है, लेकिन उसके बाब जूत भी प्रत्वी हम सब पर करपा करती हैं, सैन करती हैं, और हमें करपा देती हैं, वायू चलती है लेकिन दिखती नहीं है जीवन में सतकर्म कर्म ऐसे करो इसका दिखावा नहूँ जीवन में ध्यान रखो आकाश अनंत है ये मनश्य के बाहर भी है और मनश्य के भीतर भी है व्यक्ति को चाहिए, योग्य पुरुष को चाहिए, बुद्ध पुरुष को चाहिए कि आकाश ये गहराई जैसी इस्तिती से अपने जीवन को जीना चाहिए आकाश जैसी गहराई होने चाहिए जल औरन को सीतल करें, आप हों सीतल होए गुण है जीवन ऐसे जीओ आपके जीवन भी आनंद हो औरों के लिए आप आनंद वन जाओ सिर्फ अपने लिए मत जीओ और जो लोग अपने लिए जीते हैं एक समय वो आता है वो अकेले रह जाते हैं उनके पास कोई नहीं होता कोई नहीं होता कुछ शवयात्रां ऐसी होते हैं जिनको देखकर आश्री होता है मतलब किसी में हालत यह होती है कि 4 लोग दोड़े दोड़े जा रहे होते हैं यह बताता है कि इस विक्ति के जीवन की कमाई क्या है आपकी शव्यात्रा बताती है कि आपने जीवन में क्या कमाया चार कमाय यह चार हजार कमाय शव्यात्रा दुनिया का सबसे बड़ा दर्शन है सहाब सबसे बड़ा दर्शन काश व्यक्ति समझ भाए काश आज की जंदिगी लोग ऐसे जी रहे हैं कि पड़ोसी से मत्तब रखना नहीं चाहते है इतने ज़्यादा अपने आपको अप टू डेट रखना चाहते है कि बस उसके बाद होता क्या है जब घर में आगे लगती है तो पड़ोसी काम में आता है सारा attitude और status भार खड़ा होता है अगनी से सीखा कि जीवन में ग्यान की अगनी हमेशा जीवन में जलती रहनी चाहिए सीखने की चाहत कुछ न कुछ हमेशा सीखते रहो ग्यान लेते रहो हमेशा स्टुडेंट बनो जीवन में कभी शिक्षक मत बनना तात पर यह अपने आपको हमेशा विद्यार्ती बनकर जीवन जीओ जो लोग अपने आपको विद्यार्ती मानकर जीवन जीते हैं लोग का जीवन सुन्दर होता है और जरूरी है सूरिय सूरिय समान भावस से सब को देता है आप में से हो सकता है कोई ऐसा भी हो जो सूर्य को अरग न देता हो कोई देता हो जल चड़ाता हो न चड़ाता हो लेकर ऐसा तो नहीं है न कि साब इस गर से मुझे जल नहीं आता मैं इस गर में प्रकाश नहीं दूँगा सूर्य सब को प्रकाश देता है चंद्रमा चंद्रमा की 16 कलाएं होती है छोटा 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 बड़ा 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 एक समय अंदकार एक समय उजाला पुर्णिमा भी है मावस्या भी है सब कुछ है सूना क्लाय हुने के बाब जूद भी चंद्रमा से क्या सीखना है कि चंद्रमा चंद्रमाई है चंद्रमा बदलता नहीं है जीवन में उतार चड़ाओ आते हैं पता पड़ा चार पैसे आया गया आदमी आदमी को नहीं पूसता चले गए तो फिर बैठे हुए, भाई सब बताईए, कुछ काम बताईए होता है करे लोग कि लोटरी खुल गई तो इंसान इंसान को नहीं समस्ता फिर तो ऐसा भी दर्शन आता है एक जैसे रहो, जीवन में उतार चड़ाओ सब होते रहें गे अपनी जिन्दी को ऐसे जीओ कि कोई तुम्हारा पुराना मिले तो उसको ये ने लगी, तुम बदल गए तुम वही मिलो जो तुही तुम वही साल पहले थे, तीस साल पहले थे पचास साल पहले थे चीज़ें उपर नीचे होंगी बैंक बैलेंज छोटे बड़े होंगे उससे जीवन के सभाब पे फरक नहीं पड़ना चाहिए यही जीवन है कबूतर कबूतर से संतों के लिए बताया है कि संत के लिए दुनिया अपनी है पर कोई अपना नहीं है क्योंकि कबूतर ही मरती है तो कबूतर भी मरता है इसलिए उसको पिजन हाट बोलते है मतलब सबसे कम जोर रदय कबूतर को गोली थोड़ी मारने पड़ती है पठाके के आवस से मर चाता है वो तो तो जीवन को आप महान संतत्व के और जा रहे हैं ऐसा जीवन न जीए कि किसी के प्रभाव से आप भी दुखी और सुकी होने लगें यह फरक नहीं पढ़ना चाहिए यात्रा ऐसी होना चाहिए अजगर महात्मा को अवधूत होना चाहिए जो मिल गया कोने में पड़ा अजगर छे-ाट मेने गुदार देता है महात्मा वही है महा आत्मा यह नहीं कि संग्रह में लगा हुआ है और अपना घर भर रहा है अपना अपनी जोडियां भर रहा है और चोला पेना हुआ है महा हमाँ का ऐसा नहीं चाहिए है महात्मा की चर्चा है कि यह महात्मा की चर्चा है कि हादी कास्ट की हत्नी बनाई जाती थी पहले और बड़ा गड़ा करके ऊपर छोटी छोटी लकणियां रखके उसके उपर कास्च की लकणी हतनी को खड़ा कर देते थे बाजा बजाते थे हाती आती देखता था रही है तो हतनी है उसके पीछे दोड़ता था और उसके आगे गड़ा और होता था उसमें गिर जाता था पकड़ा जाता था मचली से सीखा मचली क्या करती है मचली के काटे में दाना देखो जबकि मचली को देखो तो क्या समुद्र में नदी में तालाब में सरोवर में कमी हो उसको भोजन की क्या आपने कभी ऐसा देखा कि कोई मचली सिर्फ इसलिए मर गई क्योंकि उसको भोजन नहीं मिलेगा आपको कभी ऐसा, कोई कमी नहीं है, लेकिन उसके बाब जूद भी वही मचली, जब वो कांटा जाता है, उसके लालच में आती है, फुस जाती है और मर जाती है अतरिक्त लाब, अतरिक्त लालच के चक्कर में अने को लोहों के बैंकों के सफाए क्लीन स्विफ हो जाता है आपके लॉटरी खुली है जब तब 10 मिन बात करेगा 11 में पर तो मैसेज आजाता है ट्रेंट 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 गया सब कुछ जए हो कई लोगों के साथ ऐसा होता है कई लोग और कौन के साथ होता है जो पड़े लेके लोग है अच्छे खासे पड़े लेखे लोगों के रिपोर्ट्स है हिरन, हिरन के साथ भी यह उसको भी पकड़ा जाता संगीत बजाया जाता और वो फस जाता है पिंगला वैश्या, एक वैश्या थी पिंगला वैश्या रोज सज्दसकर बैठती अपने शरीर को बेशती एक दिन वो बैठ गई और बैठ कर वो किसी के आने का अंतजार करते रही वो जहां बैठी तो उसके ठीक सामने एक मंदर था ठाकुर जी के बड़े संदर प्रतिमा थी उसमें आज वो बैठी कुछ देर बीती, कुछ गंटा हो गया, कुछ दो गंटा हो गया कोई आया नहीं अब वो अपना मन कहा लगाए तो बैठी बैठी ठाकुर जी के पास आ रहे लोगों को देखती ठाकुर जी को देखती देखते, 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 सुबह से दोपेर हो गई दोपेर से सांज हो गई और अब रात्री होने लगी कोई नहीं आया लेकिन उसका रिदय ठाकुर जी को देखते देखते ठाकुर जी में चला गया और इतने में उसमें बुद्धत्व प्राप्त हो गया वो बुद्धत्व को प्राप्त कर गई और उसको क्या बुद्धत्व प्राप्त हुआ कि मैं दुनिया का इंतजार कर रही थी और दुनिया बनाने वाला मेरे सामने था मैं सजी लोगों के लिए लेकिन मुझे किसे पूछा नहीं जीवन कट जाएगा मुझे तैयारी जिसके लिए करनी थी जिसके लिए सजना था वो तो गोविंद मेरे सामने ही है और उसका बुद्धत्व जागा और असने अपने आपको गोविंद को समर्पित कर दिया किसके लिए सजनाया में इसके लिए कौन सा स्वांग कौन सा मेकप अध्यात्प का, ग्यान का, भक्ती का, वेराग का ठीकि बाकी सारे मेकप यहीं छूट जाएंगे और जिन पर चड़ेगा वो भी छूट जाएगा वो भी छूट जाएगा बचे का कुछ भी नहीं और जो साथ जाएगा वो यही जाएगा, कुछ और जाएगा नहीं इस बात को भी समझना हम सब के लिए अतियावश्यक है परम आवश्यक है उसको ग्यान हो गया औरों को हुआया नहीं है यह और जाने कुकर पक्षि मांस का टुकड़ा लेकर आकाश में उड़ता है और जब वो उड़ता है तो उसके पीछे बाहज चील जैसे बड़े पक्षि लग जाते है वो देखता है जैसे वो करीब आते हैं वो टुकड़ा छोड़ देता है वो उसको छोड़के उस टुकड़े के पीछे लग जाते हैं वो टुकड़ा अगर उसके मुख में रहता तो उसका भी शिकार होता जीवन में सब करो बहुत दिखावा मत करो कई बार दिखावे के चक्कर में व्यक्ति जीवन से भी हाथ दो बैटता है कई लोग दिखावा बहुत करते हैं जीवन में बड़ा दिखावा है और जीवन को अगर जीने का सही तरीका अगर किसी को सीखना है तो श्री गणेशी से सीखिए सब कुछ देने वाले जनके पास रिद्धी सिद्धी है जनके पास ग्यान है जो विगन हडता है जो सब डकार ले जाने वाले है इतना बड़ा पेट है दूर दरश्टी ऐसी सुन्दर आखिये उनकी दूर तक जाती है लंबी सून है, दुनिया के सारी हलचल उनके पास है सब कुछ होने के बावजूद भी सवारी चुहे की है, दिखावा नहीं है ये दर्शन है, ये बड़ा दर्शन है, ये समझने वाली बात है और ये जानना बहुत जरूरी है लोग क्या कर रहे हैं, उनको देखकर लोग घी रहे है आपकी इस्तिताब परिस्तिती क्या हैं, जीना जबकि उसके इसाब से है ये एक बड़ी प्राब्लम है पड़ासी ने बड़ी कार खरीद ली, नींदा आप तो नहीं आ रहे है पड़ोसी के यहां बड़ी कर आ गई वो आराम से सो रहा है तुम सो ही नहीं रहे हो क्यों? क्योंकि वो अखर गई तुम्हें अब तुम रात दिन लगे पड़े हो अब इससे बड़ी हम लेकर आएंगे मतलब तुमारी जंदिगे कोई जंदिगे नहीं रिमोट तुम्हें उसकी कार वो कर रहा है पड़ोसी तुम्हें रिमोट कर रहा है तुमारा रिमोट पड़ोसी के हाथ में है अश्चर की बात है जंदिगे में अपने आपको स्वयम से रिमोट करो ना कि तुम्हें कोई रिमोट करे जीवन में दिहान लखिएगा इस बात को बालक से क्या सीखा बालक से सीखा भूला पन बालक के पास क्या होता है भूला पन जो सबसे कीमती चीज है जो दुर्व के पास थी जो प्रेलाथ के पास थी जिसके कारण गुविन रींज गए और आ गए जब तक ये नहीं होगा तब तक नहीं होगा सनप से अकेले विचरन करो गुरुप में नहीं करता है अकेले करता है मतलब अकेले विचरन की भी प्रेक्टिस कर लो क्योंकि यात्रा अकेले ही करनी है कोई साथ में कोई नहीं जाएगा साथ ना किसी के साथ कोई गया ना कोई किसी को ले गया और ले गया हो तो एकाद का नाम बताओ उससे पूछे भाईया कैसे ले गया हमें भी जाना है कोई ऐसा हो जो ले जाने वाला हो इतनी तैयारियां इतनी तैयारियां इतनी तैयारियां और साथ में कुछ जाता नहीं है गया है का किसी के? एक अध का नाम बताओ तेरे ये महल चौबारे यही रहे जाएंगे प्यारे ध्यान रखना यही सत्य है जिसने में लिखा है बले यह किसी हिंदे फिल्म में चला गया हो लेकिन वेदान्त की पूरी निचोड है वेदान्त का निचोड है ध्यान रखे